नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आप देखना शुरू कर चुके हैं Swadesh Talkies. मैं हूं आपके साथ प्रशांत पांडे और हर बार की तरह नई फिल्मों का रिव्यू हो, बॉक्स ऑफिस एनालिसिस हो, सभी कुछ होगा आज के Swadesh Talkies में। मगर सबसे पहले आज हम बात करने वाले हैं जिस फिल्म की, उसका नाम है Tejas. इसके अलावा दो और फिल्मों, माफ कीजिएगा, एक फिल्म और एक वेब शो यानी ओटीटी का भी आज हम आपको बताते हैं, तो एक वेब शो का भी हम रिव्यू करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का Swadesh Talkies. तो इस हफ्ते बड़े पर्दे पर रिलीज हुई है kangana ranaut की फिल्म Tejas, जिसके डायरेक्टर हैं सर्वेश मेवाड़ा। कैसी है ये फिल्म? और चूंकि एक एरियल फ्रेंचाइज की फिल्म है, एक कह सकते हैं कि भारत की पहली एरियल फिल्म यानी एयरफोर्स पर बनी एक, एक आउट एंड आउट फिल्म इसे कहा जाएगा, तो इस पर बहुत सारी जिम्मेदारियां हैं। जिम्मेदारी इसलिए भी क्योंकि एक देशभक्ति फिल्म है। अब एक देशभक्ति फिल्म में होना क्या चाहिए? सबसे पहले तो देशभक्ति फिल्म देखते वक्त आपके रोंगटे खड़े हो जाने चाहिए, आपके अंदर भी जोश पैदा होना चाहिए, आपकी आंखों में आंसू आने चाहिए और जब दुश्मन की बात हो तो आपके अंदर भी गुस्सा और उग्रता नजर आनी चाहिए। लेकिन अफसोस की ये जो जितनी बातें मैंने बताई, इन पैमानों पर Tejas खरी नहीं उतरती है। महज दो घंटे की ये फिल्म बहुत बहुत जल्दबाजी में बनी हुई फिल्म लगती है। अव्वल तो एयरफोर्स पर बनी फिल्म होने के बावजूद यहां पर एयरक्राफ्ट्स और फाइटर जेट्स के जो सीन्स हैं वो बहुत कम है। क्लाइमेक्स में ही ढेर सारा एक्शन दिखता है। उसके पहले फिल्म में जो जेट्स हैं या एयरफोर्स की जो बात होनी चाहिए वो सिर्फ सीन्स में होती है, किरदारों के डायलॉग्स में होती है, लेकिन आसमान में एक्शन नजर नहीं आता। और ये सबसे बड़ी कमी है इस फिल्म की, क्योंकि जब आप एक एयरफोर्स पर फिल्म देखना चाहते हैं तो आप मानते हैं कि बड़े पर्दे पर आपको आसमान में ढेर सारा एक्शन और करतब नजर आए। बात करें अगर हम कहानी की, तो ये कहानी Tejas गिल की है, जिसकी फैमिली 26/11 के हमले में मारी जाती है और इस हमले में मारा जाता है उसका प्रेमी भी। और इसके बाद Tejas जो है उसके पहले ही शुरू से ही एयरफोर्स के प्रति उसकी दीवानगी है और वो एयरफोर्स ज्वाइन करती है, एक, एक जबरदस्त पायलट के रूप में सामने आती है। परिवार के साथ अपनों को खोने के बावजूद वो अपनी ट्रेनिंग पूरी करती है, अच्छे से पूरी करती है। और इन सब के बीच बहुत सारे मामलों में जो Tejas गिल है वो नियम कायदों की जगह अपने दिल की सुनती है और ये इस किरदार की बड़ी खूबसूरती है। बहुत अच्छी बात जो है वो आपको नजर आती है, इसको अच्छे तरीके से स्टैब्लिश भी किया गया है। लेकिन अब Tejas के सामने मिशन सामने आता है। मिशन क्या है? मिशन यह है कि एक इंटेलिजेंस ऑफिसर, भारत का एक जासूस जो कि पाकिस्तान के आतंकियों की कैद में है, उसे वहां से निकालना है। अब इसके लिए जो प्लानिंग होती है वो प्लानिंग बहुत ही चैलेंजिंग है। कैसे तेजस उसे निकालती है और इन सब के पीछे एक और लेयर में कहानी है, एक और कहानी जो कि भारत पर एक बड़े हमले की है, उसे किस तरह से नाकाम करना है, उसके ताने बाने में ये कहानी बुनी हुई है। अब मुश्किल क्या है इस कहानी की कि ये फर्स्ट हाफ में तेजस के परिवार, तेजस की निजी जिंदगी, इन्हीं सब में उलझी रह जाती है और ढेर सारे गाने जो हैं वो इस फिल्म का मजा किरकिरा कर देते हैं। फर्स्ट हाफ में किसी तरह का कोई थ्रिल नहीं है, फिल्म बहुत स्लो चलती है, नेचुरल लगती है, लेकिन उसके बावजूद जो एक बड़ी ऑडियंस को कैटर करने की बात की जाए तो वहां पर यह निराश करती है। सेकंड हाफ में फिल्म में थोड़ा मजा आना शुरू होता है, लेकिन यहां पर खराब वीएफएक्स और एक्शन दृश्यों की कमी फिल्म को कहीं ना कहीं कमजोर करते हैं। फिल्म में अगर एक्टिंग की बात करें तो kangana ranaut ने इस किरदार को बखूबी जिया है। जबरदस्त तरीके से वो तेजस गिल को उन्होंने अपने पूरे हाव भाव में और जिस तरह से एक एयरफोर्स ऑफिसर का पूरा रुआब होना चाहिए, जिस तरह से उसे पेश करना चाहिए, और सबसे खूबसूरती इस किरदार की यह है कि ये बड़ा जज्बाती सा किरदार है, देश के लिए मर मिटना भी चाहता है, अपने परिवार के प्रति भी आ, उसकी जिम्मेदारी है। ये इमोशन जो है वो कंगना ने अपनी आंखों से, अपने जज्बातों से इस कदर पेश किया है कि वाकई उनके लिए ताली बजाने का दिल करता है। बहुत सारे सीन हैं जहां पर दर्शक ताली बजाएंगे, लेकिन वही है कि कमजोर कहानी ने एक, एक अच्छी मेहनत जो कंगना की थी उस पर पानी फेर दिया। मेरी ओर से अगर देखें बाकी के किरदारों के, तो बाकी के किरदारों में बहुत ज्यादा याद रखने लायक किरदार नहीं है। ये सभी सपोर्टिंग एक्टर के रो-, रोल में है और उनका किरदार बहुत ज्यादा असरदार नहीं है। वो बस फिल्म के एक कह सकते हैं फिलर के तौर पर सामने आते हैं। सर्वेश मेवाड़ा जिन्होंने इस फिल्म को डायरेक्ट किया है, उन्होंने उनको ये बात समझनी चाहिए थी कि जो जज्बात हैं या किसी भी देशभक्ति फिल्म में जो जोश आना चाहिए वो सबसे इंपॉर्टेंट है, जो हमने उरी में देखा, बॉर्डर में देखा, लक्ष्य जैसी फिल्मों में हमने देखा हुआ है। यहां पर उसकी कमी नजर आती है। वीएफएक्स खराब है, टेक्निकली फिल्म को जितना साउंड होना चाहिए वो नहीं है, और गाने इस फिल्म का मजा किरकिरा करते हैं। फिल्म को इन सारे पैमानों पर मेरी ओर से 5 में से 2.5 स्टार। ये बहुत अच्छी फिल्म बन सकती थी, कहानी बहुत अच्छी थी, लेकिन उसको जिस तरह से पेश किया गया वो बेदम रहा।
चलिए बढ़ते हैं अपनी अगली फिल्म के रिव्यू की तरफ। एक अच्छी फिल्म होने के लिए क्या चाहिए? अव्वल तो उसकी कहानी बहुत दमदार हो, दूसरा कहानी आपके दिल पर लगे, तीसरा उसमें शानदार संदेश हो, मैसेज हो सबके लिए, और एक्टर्स की दमदार बेमिसाल अदाकारी हो, और सबसे अहम बात उस फिल्म में ऑडियंस को हंसाने और रुलाने की ताकत हो। अब आप कहेंगे कि साहब आजकल बॉलीवुड में ऐसी फिल्में बनती कहां हैं, मगर यकीन मानिए ऐसी ही एक बेमिसाल फिल्म बड़े पर्दे पर आ चुकी है और इस फिल्म का नाम है ट्वेल्थ फेल, जिसे बनाया है।